नमस्कार जैसी आराम राद हे राद हे मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि करकरासी वालों का आज का दिन यणी की 31 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस बेडियों को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा क्योंकि इस बेडियों के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फोलो करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी, कहीं कोई शमस्या नहीं हो शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ, आपके सुभास्त के बारे में मित्रों सुभास्त के दृष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए सामानी रहेगा आज के दिन बेहतर जिन्दगी के लिए आप अपनी सेहत और अपने बिक्तित्तों में सुधार लाने का प्रयास करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपके सुवास्त में कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके धन संपती की ओर देखा जाए तो पैसों के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन ग्रह और नक्छत्रों की चाल आपके लिए फाइदे मंद और बिहतर नहीं रहने वाला है इसलिए आज के दिन आपके पास जो भी पैसा हो जो भी धन संपती हो उस पैसे को उस धन संपती को आप बचाने का प्रयास करें क्योंकि यह आपके आने वाले शमय के लिए बहुत जियादा आवस्यक है वैसे अगर आपके घर पड़िवार की बात करें तो पाड़िवारिक जीवन के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा बीतेगा आज के दिन आप अपने घर पड़िवार के मिम्बर्स की जरूरतों को तरजीह दें उनके सुख और उनके दुख में आप उनके पाटनर बने उनके भागीदार बने अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपके घर पड़िवार में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी वैसे अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आप रोमेंटिक खयाल और सपनों की दुनिया में खोए रहने वाले हैं और इस वज़ा से आज के दिन आपके प्रेम बंध में कहीं कोई पडेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा दोस्तों आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने बेपार बेवशाई में अगर आप नए पार्टनर को जोरना चाहते हैं तो पार्टनर को जोरने से पहले आप उस विक्ती के बारे में साड़ी बातें पत ज्यादा आवस्यक है इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और सांदार होगा तो उपाई बहुत ही ज्यादा आसान है आज के दिन आप असनान करने से पहले जिस पानी से आप असनान करोगे उस पानी में आप थोरा गंगा जल मिला दें और गंगा जल मिलाने के बाद उस पानी से आप अशनान कर लें आपका शमय सांदर होगा इसका फाइदा क्या है कि आज के दिन आपका वो असनान जो होगा वो गंगा असनान हो जाएगा और गंगा असनान का जो फल मिलता है वो फल आज के दिन आपको मि मित्रों आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है केसरिया और पीला आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है पांच यनी की फाइब तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद ज के सी आराम